हेलो फ्रेंट स्वागत आपका अपने चैनल में यह सर्कुलर सभी स्ट्रोंट के लिए बहुत इंपोर्टन जिन्होंने 2023 में एकट्यू से संस्थानों में एड्मिशन मिलिया है तो इस सर्कुलर में उनके जो एक्जामनेशन फॉर्म फीस और इन्रोल्मेंट संबंदी सूच इस देट को बढ़ा दिया है स्क्रीन पर आप देख रहे हैं क्रपिया उप्रोक्त विश्यक के संबन में आउगत कराना है कि विश्य विद्याले में सहचिक सत्र देश चोबिस में काउंसलिंग तथा प्री रजिस्ट्रेशन के माध्यम से निर्धारित तितिक नौ प्रव इंक्रीज की डेट को इंक्रीज कर दिया गया है अब यहां पर फस्टियर के स्टुडेंट और सेकेंडियर के स्टुडेंट में लेटरल एंट्रिवाल स्टुडेंट उनको बहुत ज्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है कि आखिर उनका इंग्जामनेशन फॉर्म क्या है तो द कोई जोहां पर फिOL आफ लाइन छोगी और अपका जो एंग और हैंस सेिशन करणा के में लिया करना अगर आपकाईइंट फॉर्म के लिए आपको कुछ नहीं करना है अगर आपका enrollment form आपका examiner form है और examination fees भी वही है जो आप enrollment के समय सम्मिट करते हैं तो आप अपने college से contact करिए call institute से contact करिए और वही आपका exam form और वो enrollment form fill करेंगे तो 15 दिन इस date को और increase कर दिया गया है first year के student और new admitted student है वो phase 2 में आते हैं तो आपका जब examination form का एक circular आएगा phase 2 के विद्यार्थियों के लिए चुंकि उनकी परिक्षाय जो है वो मार्च के करीब होती है तो फरवरी में ही उनका exam form होता है तो first year के student का examination form और enrollment form वो college वाले ही submit करते हैं उसके लिए आपको online submit करने की कोई जरूरत नहीं है student लगातार confused हो रहे हैं तो किसी भी आपके exam form या phase के लिए अपने college से contact करिए अपने institute से contact करिए के website पे आपका भी कोई भी जो है उस पर जाने के आपको जरूरत नहीं है और अगर कोई रिगार्डिंग exam form फीस newly admitted कोई problem हो तो आप comment section पर mention कर सकते हैं तो पंदरा दिन जो है वो new admitted student की exam form और या enrollment form या exam fees की तिथी को बढ़ाया गया है तो this is the latest update for more update keep watching subscribe the channel press bell icon and join telegram channel thank you very much